साथ संगे जी प्याश से कहना धान नेंकाय जी आज जो इस सच्छंगी माधिन से श्रद्धा और विश्वाश किस तरह हम अपना द्रेर करें उसके उपर जहां इतने महपोशों की वानी भी हमने श्रवन की और इतने खुबसूरुती से सभी ने ये समझाया कि हमारे जीवन में श्रद्धा जो reverence होती है कि कैसे हम किसी भी चीज के लिए अपने मन में जो श्रद्धा का भाव बना लेते हैं तो कैसे हमने अपने जीवन में उस भाव का जो एक मन में बिठाने वाली चीज होती है श्रद्धा कि दुनिया में देखा जाए तो श्रद्धा किसी चीज़ भी हमें हो सकती है पर यहां पे हम जो श्रद्धा की बात कर रहे हैं वो इस प्रभू पर मात्मा निराकार से है नहीं तो अपने कामकाच की दुनिया में भी इतनी लगन से और शुद्दत से अगर कोई कारे भी करता है तो वो कहा जाता है जैसे work is worship या उस तरह से कि इस व्यक्ति ने तो अपना कारे इतने अच्छे से निभाया कि यह कामरे ही उसका पूजा बन देया तो यहां जो श्रद्धा है इस अपने इश्ट के पती एक पर मात्मा के पती तो उसकी यह जानकारी होने के बाद ही यह लगन जो लगती है यह भाव आते हैं और फिर यह श्रद्धा सिरफ अपने गुरु तक ही सीमत में होती यह हर कोई जो ब्रम्यानी है या इस संसार में कहीं भी बिचरित करता है किस तरह भी एक इंटायर हिमानीटी के प्रती यह जो दिल से श्रद्धा निकलती है फिर अगर हम सेवा भाव भी करते हैं उसमें भी हमारी श्रद्धा ही होती है किसी को अगर घर पे बुलाया कुछ भोजन के लिए तो भी वो मन में ऐसी ही बात आती है कि वो घर जाकर बाद में बताते हैं कि मैं इन मापोशों के घर गया और बहुत ही श्रद्धा से उन्होंने भोजन खिलाया तो कैसे जो वर्ड है श्रद्धा उसके पीछे अगर देखा जाए तो इंडप्त बहुत ही कुछ डीप मीनिंग रखता है ये मन में घर करने वाली बात है ये हमारे भाव हैं तो किस चीज़ पे संसार में श्रद्धा रखनी है किस पे नहीं क्योंकि ये भी देखा जाता है कि अगर कोई नुकसान दईकारे है तो भी कुछ प्रविती के होते हैं जो लोग वो फिर उसके लिए भी इतनी द्रड़ हो जाते हैं कि इतनी अपनी निष्ठा से लगे रहते हैं कि हम रात की नीम दित्याग देंगे पर कुछ ऐसा सोचें, ऐसा करें, ऐसा लिखें कि किसी का इससे नुकसान हो तो फिर वो वाली श्रद्धा भी किसी काम की नहीं है क्योंकि श्रद्धा सिरफ एक प्योरिटी से जुड़ा शब्ध है एक मन से वो एक पॉजिटिव आस्पेक्ट की तरफ हम लेकर जाते हैं अगर मन को श्रद्धा भाव में चूर होके एक भाव का जो असली एक एक एससेंस हम ले सकते हैं और जहां श्रद्धा की बात आती है बहां विश्वाश की भी बात आती है जैसे धुनी में भी हम अक्सर विचार के बात जो श्रवन करते हैं मेरा दोलेना इतबार बख्षो श्रद्धा भावति प्यार कि कैसे ये इतबार, ये फेथ, ये विश्वाश और श्रद्धा भुट्टी प्यार से कैसे हम अरदास जो मांग रहे हैं कि प्रभु पहमात्मा हमारे जीविन में जहां श्रद्धा भी और हमारा भाव एक पक्का करें और साथ ही ये विश्वाश का भी पक्का होना उतना ही जरूरी कि ये उस चिडिया के दोनों पंख हैं जब श्रद्धा मन में हैं तो ही उस भाव से अपने विश्वाश को द्रेख करते हैं हम भक्ति को पून कर सकते हैं तो जहां विश्वाश की बात है वो हम देखें तो विश्वाश हमारे कितने आस्पेक्ट्स में जीवन में होता है चाहे हम एक अपनी बात करें कि एक नॉमल बात कि अगर कोई इंटव्यू के ले भी कोई जा रहा है तो कैसे इंटव्यूर्स को एक confidence factor पर चेक करता है और बा पहले हमारा अपने उपर और कैसे फिर वो अगर हम और जादा depth में जाएं तो हमारा आत्मी विश्वाश तो हम क्या हैं हम शरीर तो नहीं हैं हम आत्मा हैं तो कैसे ये जब आत्मा और परमात्मा का मेल हुआ तो फिर ये एक विश्वाश इस परमात्मा पे और वहीं से ही जैसे मातर सविंदर जी always used to use the phrase Godfidence, कि कैसे ये Godfidence होना, इस परमात्मा पर पूरा confidence, ये पूरा विश्वाश कि कैसे इसी की लगन में रहना, इसकी हर बात को इस तरह मन में बिठा लेना, कि इससे उपर कुछ है नहीं, तो ये जब विश्वाश हो जाता है, फिर वो कुछ क् चेक करने का भी scope नहीं बचता, कि जैसे अगर उधारन लिया जाए, कि पानी में तो 100 डिग्री पे उबलना ही है, तो अगर हम उसको चेक भी करें थमामेटर से, उस उबलते पानी का temperature उस समय, तो 100 डिग्री ही होगा, पर ये बात अगर हमारी कोई टीचर हमें कह भी दे, त और कुछ नहीं, तो फिर कैसे ये परमात्मा अगर इस तरह देखें कि हमेशा है, तो क्या हम परक हैं, वो चीज हम किस तरह विश्वाश के तराजु में कहा रहें, फिर कि अगर परमात्मा के द्वारा कोई स्थिती हमें जो मिली है, उसमें भी हम सोच विचार करें और तो विश्वाश का चपू है तो नहीं आने पार होना ही है, क्यूंकि फिर वो विश्वाश हमको सही डारेक्शन में भी लेके जाता है, हमको हमारे छोर अपने किनारे तक भी लेके जाता है, तो भग ने तो अपने जीवन में और दुन्याभी माया का असर नहीं लेना, किस में तो कुछ भी कह देते हैं कि देखिए आप तो यहां आस्ता रखते हैं तो भी आपके जीवन में ऐसे घटना घट गई पर भक्त को पता है कि यदि यह घटना घटी भी तो यह किस तरह मेरा विश्वाश है कि दातार में गलत नहीं किया इस घटना में भी तो कैसे हम दुनिया की बातों का असर मन पे ना लें और अपने विश्वाश को कम नहोंने दें और किस तरह हम जब संसार में हैं तो अपने मन में एक आनंद की अवस्ता यह कायम तभी रख सकते हैं जब एक विश्वाश हमारा इतना द्रेर है कि चाहे कुछ भी हो जाए हमार मन का यह जो डगमगाहट है वो नहीं मन में आएगी और एकदम स्तिर निरंकार प्रभू से जुड़कर हमारा मन भी स्तिर है और इसी के अंधर यह पूरा विश्वाश टिका है तो कैसे भक्ती में यह विश्वाश का होना बहुत ही जरूरी है क्योंकि बिना विश्वाश तो यह भक्ती फिरपूर नहीं हो पाएगी यह बहुत ही महत्वपूर अंग विश्वाश है इस जीवन में हर चीज़ पे चाहे अगर हम और रिलेशन्चिप्स में भी देखें कि कैसे अगर चाहे परिवार का रिलेशन्चिप हो या बिजनिस का हो तो बिजनिस में भी क्योंकि फिर अगली बार तो या वो व्यक्ति कहेगा कि पहले पैसे दीजिए और फिर सामगरी हमसे लीजिए या फिर वो बिल्कुल कट कर देगा आगे से कोई नाता ही नहीं रखना चाहेगा ऐसे ही परिवार में भी अगर रिलेशन्चिप्स की बात आए तो अगर विश विश्पाश उस असपेक्ट में भी है एक रिलेशन्चिप्स की जाए बात हो या दिन में कुछ भी हम ऐसा कर रही है और दूसरा असपेक्ट अगर हम ये भी देखें कि हम सचसंग में जब जाते हैं चाहे हमारी ड्यूटी किसी रूप में भी लगी हो स्टेज पर हो एक व बैठा ये गुरू रूप ही है ये बदी पहन के महापुष ये सचसंग की ही सेवा कर रहा है और ये वक्ता पे भी वो विश्वाश की जो ये कह रहे हैं इनके जीवन में ये बात पूर्ण उत्री भी है तो कैसे वो विश्वाश का पहलू भी जहां एक हम पूरी सचसंग एक संगत कैसे हम इंडविज्वेल्स उस टाइम को इंडविज्वेल्स नहीं देख रहे होते एक ब्रह्म ज्यानी मानकर उनका पूरा आदर एक पूरा विश्वाश उनके उन क्यारेक्टिस्टिक्स तो भी आता है और साथ ही अगर हम चर्णामत की भी बात करते हैं कि कैसे एक अगर है देखा जाए तो वो पानी पर वो पानी एक ब्रह्म ज्यानी के चरण सपर्ष से हो चाहे गुरू के या ब्रह्म ज्यानी बात एक ही है क्योंकि अगर मन में विश्वाश नहीं तो वो चर्णामरद भी नहीं वो सिरफ पानी का ही असर करेगा तो यहां फिर बात विश्वाश की ही आती है कि उनकी संतों का तो यही काम है कि अपने विश्वाश को जहां द्रेर करें और दुनिया के लिए भी एक वो अपने आप ही एक आईल फिगर बन जाते हैं कुछ दिखावे के लिए नहीं पर एक दुनिया से भी संतों के लिए वो एक expectation बन जाती है जैसे कहा भी गया है कि संत ना होते जब में तो जल मरता संसार कि कैसे एक संतों की responsibility है ये संतों पर दुन्या का विश्वाश है कि संत हैं तो प्रवरिती कैसी होगी वो आध भुजाने वाली चिरिया ही है सारे संत की अपना योगदान किसी रूप में भी छोटे से छोटा बड़े से बड़ा पर वो एक मानफ़ता के कल्यान के लिए ही है तो कैसे हम जहां विश्वाश की बात करते हैं वहां अंगिनित और पहलू भी आ सकते हैं तो एक विश्वाश जहां हमारा इंटर्नल विश्वाश इस प्रभु बर्मात्मा के उपर वहीं एक हम ब्रम्यानी हैं तो responsibility भी है और दुनिया के नजरों में जो एक responsible figure की तरह हम अगर हैं तो वहां हमने किसी का वो विश्वाश भी नहीं तो ने देना अपने उपर से एक उनके विश्वाश का मान रखना है किसी का भी अगर एक वो बात हो कि ये तो व्यक्ति इस mission से जुड़े हैं तो फिर वो ऐसा क्यों कर रहे हैं ऐसी बात किसी के सामने हम ना करें और हमारे चरित्र में भी ना हो तो दुनिया का भी हम पे विश्वाश एक बनाए रखना जो हमारी responsibility है तो उसको भी हम कायम जहां रख सके वहाँ अगर हम फिर से इस मिरंकार इस दातार इस परमात्मा के उपर एक विश्वाश की बात जहां करें तो ये परमात्मा तो कायम बायम है ये तो किसी proof का महताज नहीं है तो हमें इस पर विश्वाश रखना ये हमारे लिए एक benefit है ना कि निरंकार के लिए क्योंकि निरंकार को इस बात से कोई असर नहीं होगा तो जो भॉला होना है जो फाइदा होना है वो हमारा ही है क्योंकि हमारे ना मानने से विश्वाश ना करने से भी कुछ इसमें चेंज नहीं आएगा पर हम अगर विश्वाश कर लेते हैं तो हमारे अंदर वो देरता एक positivity एक हमारी smoothness एक flow वाली बात आनी तो कैसे एक सहज भाव एक आनंद की अवस्ता हमारी ये खराब ना होनी हम हर समय एक bliss का एसास करते हुए फिर हम ने अपने जीवन में श्रब्भा और विश्वाश कायम करते हुए जहां इस नरंकार पे अडोर यहना है कि कुछ भी हो ये नरंकार हमेशा साथ है ये विश्वाश रखते हुए एक पूर्ण और भी अगर विश्वाश को देखें तो कैसे एक हमारी ड्यूटी भी है कि किसी का विश्वाश हम न तोड़ें तो उस्सी तरह साथसंग के प्रती सेवा के प्रती सुम्रन की प्रती पूरी श्रब्भा और विश्वाश मन में रखते ही अपनी इस जीवन की नईया भक्ती के रस्ते पर चल कर एक मन्जिल को प्राक्त करें ताकि हम सब हमेशा एक पॉजिटिव कॉंट्रिबूशन अपने लिए और संसार के लिए दे सकें साथसंगत जी भाननकाई जी कर प्रास कर दो कि में लिए अपने लिए busy झाल झाल